रमजान का पाक महीना चल रहा है। राजनेता इस पवित्र महीने में सामूहिक रोजा इफ्तार के जरिए कौमी एकता को मजबूत करने की कोशिश में लगे हैं। इसी कड़ी में पूर्व विधायक सत्यनारायण पटेल ने इंदौर के मुस्लिम बहुल इलाके में सर्वधर्म दावत-ए-इफ्तार कार्यक्रम आयोजित किया। देखिए ये खास रिपोर्ट।
इंदौर के खजराना इलाके में पूर्व विधायक सत्यनारायण पटेल द्वारा आयोजित सामूहिक इफ्तार कार्यक्रम में सैकड़ों हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई वर्ग के लोगों ने मौजूदगी दर्ज कराई। कार्यक्रम में शामिल धर्म गुरुओं ने एक सुर में कार्यक्रम संयोजक सत्यनारायण पटेल के इस काबिल तारीफ काम की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि आपस में भाईचारे के जरिए ही देश को मजबूत किया जा सकता है, जिसके लिए ऐसे आयोजन होना बहुत जरूरी है।
वंदे मातरम, राम राम, जय माता दी, जय साई राम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जय जिनेंद्र, जय ईशु, जय बुद्ध, वणक्कम, जय झूलेलाल, सत श्री अकाल। यह मुल्क यह जहान रहे सदा खुशहाल। इसी पवित्र मकसद को लेकर के आज श्रद्धेय सत्यनारायण पटेल जी ने और समस्त धर्म गुरुओं ने, समस्त संप्रदाय प्रमुखों ने इस पवित्र हज़रत नाहर शाह वली सरकार के बारगाह में, इस पवित्र प्रांगण में सर्वधर्म सद्भाव रोज़ा इफ्तार पार्टी जो रखी है, वह बुनियाद है हुब्बे वतनी की, वह वतन परस्ती की, वो सांप्रदायिक सद्भाव की, वो कौमी यकजहती की, जो एक मिसाल, एक नज़ीर आज इस पवित्र भूमि से प्रारंभ हुई है। और ईद के मुबारक मौके पर आकर के हम खड़े हैं। मैं कल्ब की गहराई से, तहे दिल से, हृदय के अंतस्थ से आप सभी को, दुनिया जहान को बधाइयाँ देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ और यही प्रार्थना करता हूँ इस परमेश्वर से, परवरदिगार से, उस करतार से, वाहे गुरु से कि हे प्रकाश पुंज, हे सर्वशक्तिमान, हे तौहीद, हे वाहिद, हे एकेश्वर, हम सब आपके बंदे हैं, आपके अंश हैं, आपका वंश हैं। हम सब आपके बगिया के खिलते हुए नौनिहाल जो खुशबूदार फूल हैं, वह खुशबू दुनिया जहान में पहुँचे। सत्तू भाई ने जिस हृदय की गहराई के साथ, पवित्र मकसद के साथ यह आयोजन रखा है, जिसमें समस्त सम्माननीय सम्मिलित हुए हैं, सबको प्रणाम करता हूँ। ओम शांति, ओम शांति।
आयोजन हो रहा है बहुत ही अच्छा। पंडित जी ने बड़ा संक्षेप में बताया है, क्योंकि मैं पंजाब से हूँ, थोड़ा हिंदी में बोलने में थोड़ी दिक्कत आती है। तो ये संदेश बहुत अच्छा है, जो आपसी भाईचारा जो बना है ऐसे ही बना रहे। और जो ऐसे सम्मेलन है जैसे पटेल साहब जाए, ऐसे उद्यम उपराले सभी हिंदुस्तान के कोने कोने में होने चाहिए। तो जो आपसी भाईचारा है, जो नफरत का जो बीज फैल रहा है हमारे देश में, अगर ऐसा जो सम्मेलन है सभी धर्मों का आज ईद के संबंध में जो हुआ है, ऐसे कल को किसी और धर्म का कोई सम्मेलन होता है, अगर ऐसे ही होता रहे सबका मान सत्कार, इसमें जो हमारा भाईचारा है वो बढ़ेगा। और हम गुरु के चरणों में, वाहे गुरु के चरणों में, अल्लाह ईश्वर के चरणों में यही दुआ करते हैं, यही अरदास करते हैं कि ऐसा जो आपसी भाईचारा समूह भारत में, समूह दुनिया में, सारे कायनात में बना रहे, यही हमारी गुरु चरणों में अरदास है। सबको वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।
नाम गुरुद्वारा एल आई की तरफ से जो है सेवा लगी थी इस सम्मेलन में आने की, और मैं मेरा सौभाग्य है कि जहाँ सभी जो सत्कार जोग हमारे जो धार्मिक गुरु है पटेल साहब है और भी जो हमारे सत्कार जोग का नाम से मैं वाकिफ़ नहीं हूँ, और हमारा सौभाग्य है कि मेरे को जहाँ गुरुद्वारा एल आई जी से मनजीत सिंह ज्ञानी की मैं सेवा निभा रहा हूँ मेन परिषद, तो मेरा सौभाग्य है कि जहाँ समय मिला है और सबका धन्यवाद आपका कि आपने ऐसा सम्मेलन कराया और हमें याद किया है। सबका धन्यवाद। वाह।
समय मैं आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ विशेष सत्तू भाई के द्वारा जो आज आयोजन किया गया है और यहाँ सर्वधर्म सभा एक रखी गई। बहुत अच्छा लगा कि ये भाईचारा जो इस समय नफ़रत की दुनिया में हम लोग जी रहे हैं, पर आज हम अच्छे लोगों के बीच में खड़े हैं और अच्छे होकर हम इस देश के लिए, अपने परिवार के लिए एक आशीष का कारण बन जाए। हमारा ये भाईचारा हमेशा बना रहे, देश बना रहे, हम बने रहे, हमारे पीढ़ी बनी, बनी रहे। और एक विशेष बात है कि हम मानव हैं, हम मानव को से प्रेम करें, हम नफ़रत न फैलाएं, हम मानव से प्रेम करें, क्योंकि यीशु ने कहा है एक दूसरे से प्रेम करो, जैसे मैं तुमसे प्रेम करता हूँ तुम भी जगत से प्रेम करो। सबसे बड़ा परमेश्वर का संदेश है कि मानव जाति से प्रेम करना। मेरा नाम डॉक्टर एडविन जे जोसेफ हूँ, अभी फ़िलहाल अभी मैं मूसाखेड़ी में सेवकाई कर रहा हूँ।
आयोजनकर्ता सत्यनारायण पटेल का कहना है कि सर्वधर्म इफ्तार कार्यक्रम से हमारी भारतीय संस्कृति की गंगा जमुना तहजीब मजबूत होती है, इसीलिए सभी को मिलजुल कर एक दूसरे के त्यौहार मनाना चाहिए ताकि देश की सर्वधर्म एकता मजबूत रहे।
देखो, आज ये रमज़ान का प्रमुख माह है। एक आध दिन संभवतः आज या कल में ईद की चांद देखने पर सबको मैं अग्रिम बधाई भी देता हूँ। साथ ही आज सबने मिलकर सर्वधर्म के सभी धर्म गुरुओं ने और सभी धर्म गुरुओं के साथ सभी मजहब के लोगों ने, सभी जाति सभी धर्म के लोगों ने मिलकर एक रोज़ा अफ्तार किया और निश्चित ही इस रोज़ा अफ्तार में सब लोग आए। मैं उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। और हर धर्म ग्रंथ में ये लिखा है, चाहे कुरान हो, चाहे बाइबल हो, चाहे गीता हो, चाहे सिख समाज का ग्रंथ हो, हर ग्रंथ में यही लिखा, मानव मात्र एक समान, मानव मात्र एक दूसरे की सेवा करे, ये हमारे हर ग्रंथों में लिखा है। उसको लेकर, उस ग्रंथ को और एक मानवता को लेकर हमने सबने मिलकर सर्वधर्म रोजा अवतार रखा, जिससे देश को नगर से प्रदेश में और प्रदेश से देश को एक संदेश जाए और ये संदेश उन लोगों तक जाए कि हम सब मिलकर भाईचारा मनाएं और देश की एकता और अखंडता को और देश के विकास को एक नई दिशा में ले जाएं। ये आपका हमारा सबका प्रयास हो। देखो, सवाल ये है कि मैंने क्या कहा, हर धर्म धर्म ग्रंथ में लिखा है, जो जिस धर्म को मानता है, हिंदू धर्म मानते हैं, सिख धर्म मानते हैं, चाहे क्रिश्चियन धर्म मानते हैं, चाहे जैन धर्म मानते हैं, हर धर्म गुरु के हर हर ग्रंथ में स्पष्ट लिखा है कि हम सब मिलकर मानव की सेवा करें और एक दूसरे को मदद करें, ये हमारा लक्ष्य है। तो जो भी है सबने मिलकर ये करना चाहिए और हमारे धर्म ग्रंथों का पालन करना चाहिए, ये मैं निवेदन करना चाहता हूँ।
नाहर शाह वली दरगाह पर आयोजित सर्वधर्म रोजा इफ्तार कार्यक्रम में शहर के नामचीन कांग्रेसी नेता भी शामिल हुए, जिन्होंने अपने भाषणों में एकता का संदेश दिया। Bureau report, MP news, Indore.